नमस्ते दोस्तों एक बार मैं कॉलेज में अपना कारिकरम कर रहा था और उस कारिकरम की दौरान एक कॉलेज के स्टूडेंट ने आकर के मुझसे कहा ये श्पाल ये अगर कोई आदमी चोरी करता है कोई आदमी मान लो कि ड्रग्स लेता है या दारों पीता है तो उसे उसके ह पर क्यों नहीं छोड़ देते उसे लाकर कि समझाना उसे बताना कि ऐसा नहीं करना चाहिए ऐसा जरूरी क्यों है मैंने कहा हाँ ये बात तो सोचने लायक है कि ऐसा क्यों होता है मैंने उसे पूछा क्या इस बात की कोई गैरेंटी है कि वो दारू बीने के बाद में या ड्रग्स लेने के बाद में जिस कार को ड्राइब करेगा और जिस आदमी से टकराएगा वहां मेरे बीवी, बच्चे, भाई, बहन, माता, पिता नहीं होंगे, या तुम्हारे या किसी और के नहीं होंगे इस बाद के कोई गरेंटी है कि जिस आद्मी ने चोरी की है वो पैसे किसी जरुरत मंद के नहीं होंगे तो ये हमारा फ़र्स बनता है कि कि ऐसे काम करने वाले वेक्तियों को रोकें। बुराई इसलिए जादा नहीं बढ़ती है कि बूरे काम करने वाले लोग जादा हैं। अगर आप देखें तो अच्छे लोग जादा हैं। हमारे आस पास के सभी लोग अच्छे हैं। लेकिन ये अच्छे लोग उन सभी बातों पर चुप रहते हैं जिन पर इन्हें बोलना चाहिए इसलिए इस वजए से बुराई का असर हमें दिखता रहता है और दूसरी बात जादा तर यहां वहां जो चीज़ें देखते हैं उन सारी मीडिया नियूजपेपर में ये सब खबरे माने जाती हैं अगर किसी ने किसी को गिफ्ट दिया वो खबर नहीं है लेकिन किसी ने किसी से गिफ्ट छीन लिया वो एक खबर है तो हमें ध्यान रखना है कि ऐसे चीजें हमारे आसपास ना हो दूसरी जो सबसे एहम बात है वो ये कि ऐसा आदमी करता क्यों है क्योंकि वो अपने बारे में ऐसा सोचता है एक आदमी जो रोज अपने बारे में अच्छा सोचता है मैं अच्छा हूँ, मैं रोज समय पर उठता हूँ, मैं रोज समय पर खाना खाता हूँ, अच्छा खाना खाता हूँ, मेरा परिवाद खुश है, मैं लोगों की मदद करता हूँ, मुझे लोगों से मिलना पसंद है, वो आदमी बहुत अच्छा गिना जाएगा, बजाए उस जो रोज ये सोचता है कि मैं कहां से चोरी करूं, किसको आज किस से जगड़ा करूं, किसको आज नीचे गिराओं, तो ये जो खुद को सम्मान देने वाली बात है, ये जब आदमी समझ जाए या ये हम जब समझ जाएं, तो हम दूसरों को सम्मान देना शुरू कर देंगे, तो खुद को सम्मान देना शुरू कीजिए, अपने आपको अच्छे विचार देना शुरू कीजिए, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो शेर दिख कीजिएगा, लाइप कीजिएगा और हाँ, सब्सक्राइब कीजिएगा, थैंक यू बेरी मच्छ.